नमस्ते, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको round collar neck बना के बताने वाली हूँ। इसके लिए मैं ये कुर्ती कट करके रखी हुई हूँ। ये मेरा बैक का है, ये फ्रंट है। तो मैं सबसे पहले बैक कट कर लेती हूँ। तो बैक में मैं यहाँ पे 0.75 इंच ले रही हूँ, यानी कि 0.75 इंच ले रही हूँ। वहाँ यहाँ मार्क कर रही हूँ। और यहाँ पर मैं जो है 3 इंच ली हुई हूँ, नेक का चौड़ाई ले रही हूँ 3 इंच। तो इस तरह से मैं राउंड शेप में इसे दे देती हूँ, मार्क कर लेती हूँ। ये हमारा collar neck है, इसलिए मैं पीछे में ये कट करना ज़रूरी होता है। तो अब मैं इसे कट करके निकाल लेती हूँ। अब मैं फ्रंट नेक का कट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं 7.5 इंच यानी 7.5 इंच पे मार्क कर रही हूँ और यहाँ पे मैं 4.5 इंच पे मार्क कर रही हूँ, जो हमारा मेन कॉलर का बनेगा। तो यहाँ पर मैं 7.5 पे ले रही हूँ, यानी कि 3 इंच ये हमारा हो गया। तो यहाँ पे मैं इस तरह से मार्क करती हूँ एक छोटा सा वी शेप में। तो यहाँ पे हमारा वी शेप में हल्का नेक बनेगा। और ऊपर जो मैं 3 इंच ली हुई हूँ, उसी तरह यहाँ पे मैं 3 इंच पे मार्क कर लेती हूँ और इस तरह से ये हमारा बॉक्स बन जाएगा। अब मैं इसे राउंड शेप में दे दूँगी। तो इस तरह से इसे मैं राउंड शेप में दे देना है। इसे अच्छी तरह से राउंड शेप में लाना है, क्योंकि हमें राउंड कॉलर बनाना है, इसलिए इसे अच्छे से शेप में आना चाहिए। अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। अब मैं ये कैनवस ले रही हूँ। यहाँ पे मैं 3.5 इंच पे मार्क कर रही हूँ एक। वहाँ जो मैं 3 इंच ली हुई हूँ, तो मैं यहाँ देख लेती हूँ 3 इंच है ये हमारा। तो मैं यहाँ 3.5 इंच यानी 3.5 इंच पे मार्क कर लेती हूँ और इसे मैं इस तरह से अब ऊपर की साइड में मैं 1/2 इंच पे मार्क कर रही हूँ। तो ये हमारा 1 इंच का हो जाएगा चौड़ाई में। तो इस तरह हमें वी शेप में बना लेना है इसे। अब 1/2 इंच की मैं मार्जिन रख के एक और मार्किंग कर लेती हूँ। इस तरह से हमें मार्क कर लेना है। इसे कट करके निकाल लेती हूँ मैं। ये हमारा इस तरह मैं दूसरी साइड भी मार्क कर लेती हूँ, जिस तरह मैं दोनों ही साइड में हमारा ये मार्क हो जाएगा। तो इस तरह से ये हमारा हो जाएगा। अब मैं इसे कपड़े पे पेस्ट कर लेती हूँ। इसे कट कर लेती हूँ, कट करके निकाल लेती हूँ।
इस कपड़ा जो हमने एक्स्ट्रा छोड़ा हुआ है उसे मैं फोल्ड कर लेती हूँ। इस तरह से फोल्ड करके मैं सिलाई लगा लेती हूँ। यहाँ पे जो मैं 3 इंच पे मार्क की हुई हूँ उस पे मैं एक निशान बना लेती हूँ। अब मैं इसे खोल लेती हूँ। इस तरह से हमें खोल के सीधी साइड में से दो इसका जो मैं बनाई हुई हूँ नेक, ये इस तरह से सेंटर निकालना है दोनों का। और जहाँ पे मैं मार्क की हूँ इस तरह से इसे दोनों को पॉइंट को मिला के रखना है और फिर पिन अप कर लेना है। और जहाँ पे मैं मार्क की हुई हूँ वहाँ पे मैं सिलाई लगा लूँगी। मैं सिलाई लगा ली हूँ। इसे अब मैं इस तरह से कट कर लेती हूँ, कट करके निकाल लेती हूँ जो एक्स्ट्रा है हमारा।
इसे मैं इस तरह से इसे अब पलट देती हूँ अंदर की ओर। इस तरह से इसे पलट के फिर यहाँ पे मैं एक सिलाई लगा लेती हूँ। ये देखिए हमारा हो गया है। अब मैं इसे जो है ये एक्स्ट्रा उसे मैं कट करके निकाल देती हूँ। अब मैं ये फ्रंट का शोल्डर और बैक का शोल्डर को ज्वाइंट कर देती हूँ, दोनों शोल्डर को।
अब मैं collar cutting करने वाली हूँ। इसके लिए मैं ये कैनवस पेपर ली हुई हूँ, तो इसे मैं डबल फोल्ड इस तरह से कर लेती हूँ। यहाँ पर मैं 3 इंच मार्क कर रही हूँ क्योंकि ये जो हम लोगों ने नेक का ली हुई हूँ मैं 3 इंच वो ली हूँ। और मैं यहाँ पे सीधी एक लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ। अब मैं यहाँ पे 3 इंच लूँगी, जो कि हमारा बैक का 3 इंच नेक का है वो ले रही हूँ। और इसके बाद मैं 4.5 इंच यानी 4.5 इंच जो फ्रंट का नेक के लिए रखी हुई हूँ वो ले रही हूँ। तो इस तरह मैं 7.5 इंच पे मार्क कर रही हूँ। तो इस तरह से ये एक बॉक्स बना लेती हूँ। अब जो नेक मैं कुर्ती से कट करके निकाली हुई हूँ उसे ही मैं यहाँ पे रख लेती हूँ। तो हमारा ये जैसा कुर्ती में कटिंग हुआ है सेम टू सेम हमारा वैसा ही यहाँ पे कट होकर निकलेगा। ये बहुत ही आसान तरीका है राउंड नेक के लिए। तो अब मैं यहाँ पे अंदर की ओर 0.75 यानी पौने पौने इंच लेके इसे मैं कॉलर के लिए निशान लगा रही हूँ। तो इस तरह इसे सभी मार्क को मैं मिला लेती हूँ।
इस तरह से मिला लेना है। अब मैं बाहर की ओर जो जितना भी आपका सिलाई में जाता है, आप सिलाई में जितना भी मार्जिन लेती हैं उतना यहाँ पे हमें अंदर की ओर बढ़ाना है। यहाँ पे मैं पहले ही 0.75 इंच ली हूँ, तो इसके बाद ये ले रही हूँ, तो मेरा 1 इंच की चौड़ाई का ये मेरा collar cutting होगा। अगर आपको इससे कम लेना हो तो मैं जहाँ पे 0.75 ली हूँ, आप पॉइंट वहाँ पे हाफ इंच लीजिए। इस तरह से अब मेरा collar cutting हो गया है। अब मैं मेजर करके देखती हूँ कि ये कितना हुआ। तो ये मैं जो बाहर का मार्किंग की हुई हूँ उसे मैं मेजर करूँगी। तो इस तरह से देखिए ये हमारा 10 इंच आ रहा है। तो अब मैं कुर्ती पे मेजर करके देखती हूँ कि हमारा कितना है नेक। तो इस तरह से कुर्ती को रख लेना है पहले, फिर हमें इस तरह से मेजर करते हुए जाना है। तो इस तरह से हमें मेजर करना है। यहाँ भी देखिए हमारा 10 इंच आ रहा है, यानी एग्जैक्ट हमारा अच्छे से नेक बन चुका है। अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरह से ये हमारा नेक कटिंग होके तैयार हो गया। तो ये हमारा इस तरह का राउंड नेक बनेगा। तो अब मैं ये कपड़ा ले रही हूँ जिसे मैं डबल फोल्ड करके रखी हुई हूँ। इसके ऊपर मैं जो collar neck कट करके रखी हुई हूँ इसे मैं पेस्ट कर लेती हूँ आयरन की मदद से इसे मैं। तो ये देखिए पेस्ट हो गया। अब हमें इस पर स्टिचिंग चलाना है। तो यहाँ पे बिल्कुल साइड साइड में मार्क करते हुए इसे सिलाई करना है, यहाँ तक ही हमें करना है। तो मैं यहाँ पे स्टिच लगा लेती हूँ। यहाँ पे मैं इसे कट करके निकाल लेती हूँ। थोड़ी दूरी में से कट करते हुए इसे निकाल लेना है कपड़े को। एक्स्ट्रा कपड़ा जो है हमारा उसे मैं इस तरह से निकाल लेती हूँ।
और हमारा यहाँ पे जो है नीचे की साइड में यहाँ पे हमें हाफ इंच के लगभग कपड़ा को छोड़ते हुए कट करना है। तो इसी तरह हमें चारों ओर इसे हाफ हाफ इंच कपड़ा छोड़ते हुए कट कर लेना है। तो ये देखिए मैं कट कर ली हूँ, हो गया है। यहाँ पे हमें थोड़े थोड़े नॉचेस देने हैं जहाँ जहाँ हमारे राउंड में है, ताकि जब मैं पलटूँ तो ये अच्छे से शेप में पलट जाए। ये अब मैं इसे पलट लेती हूँ इस तरह से अच्छे से पलट के ऐसे प्रेस कर लेना है ताकि ये हमारा अच्छी तरह से बैठ जाए। तो अब देखिए ये जो हमारा है, जिस साइड में कैनवस लगाई हुई हूँ उस साइड हमें यहाँ पे देखिए इस साइड से कैनवस है हमारा, तो मैं इस साइड से इस तरह जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा बाहर की ओर है उसे हमें स्टिच कर लेना है। इसे मैं अच्छे से बंद करते हुए सिलाई लगा लेती हूँ। यहाँ पे इसे कॉलर को मैं अच्छी तरह से फोल्ड कर लेती हूँ और मैं इसका जो सेंटर है वो मैं निकाल लेती हूँ। यहाँ पे छोटे से कट लगा लेती हूँ। इस तरह से हमारा ये सेंटर निकल गया कॉलर का। अब मैं कुर्ती का भी सेंटर निकाल लेती हूँ। तो इस तरह मैं कॉलर कुर्ती का भी सेंटर निकाल ली हूँ। अब ये कुर्ती है हमारा, ये मैं उल्टी तरफ से रखी हुई हूँ और ये जिस साइड में हमारा कैनवस नहीं लगा हुआ है उसे ये लेना है, दोनों के सेंटर को एक साथ इस तरह रखना है। फिर हमें यहाँ से सिलाई शुरू करनी है। आप भी सेंटर से ही सिलाई करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अच्छी तरह से कॉलर हमारा फिटिंग में आएगा। तो इस तरह दोनों कपड़ा को लेते हुए अच्छी तरह से बिठाते हुए कॉलर को लगा लेना है। जब हम लास्ट में आए तो अच्छी तरह से कपड़े को बिठाते हुए हमें यहाँ पे सिलाई लगा लेना है अच्छी तरह से। तो ये हमारा एक साइड कंप्लीट हो गया। अब मैं दूसरी साइड से लगाऊंगी। तो ये मैं दूसरा तरीका बता रही हूँ, आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो। तो इस तरह से हमें यहाँ पे रख के कॉलर लगाना शुरू करना है। तो मैं यहाँ से अब इसे शुरू कर रही हूँ कॉलर लगाने को। तो इसी तरह अच्छी तरह से इसे दोनों कपड़े को एक साथ लेते हुए बिठा के सिलाई करते हुए जाना है।
हमें ये भी ध्यान रखना है कि ये हमारा कम, मतलब कहीं भी कपड़ा ज़्यादा खींचना नहीं चाहिए। इस तरह से देखिए हम यहाँ पे सेंटर पे आ गए हैं। अब हमारा ये कॉलर एक साइड से लग चुका है। ये देखिए इस तरह से कॉलर हमारा हो गया है। अब हमें इस तरह से सीधी कर लेना है कुर्ती को और फिर ये कपड़े को अंदर की ओर डालते हुए कॉलर के अंदर इस तरह से फिर हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। यहाँ से इस तरह से हमें सिलाई लगानी है। तो इस तरह से अच्छी तरह से कॉलर को बिठाते हुए हमें सिलाई लगाते जाना है।
इस तरह से देखिए अच्छी तरह से इसे बिठाते हुए पूरी कॉलर को कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे लास्ट में भी देख के चलना है कि हमारा कहीं भी कपड़ा ज़्यादा और कम ना हो रहा हो। अच्छी तरह से हमें बिठाते हुए इसे स्टिच लगाते हुए जाना है। जब हम लास्ट में आए तो वहाँ पर भी हमें कपड़े को अंदर डाल के अच्छी तरह से कॉलर को बिठा लेना है। इस तरह से कपड़े को बिठा के सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये नेक बन के तैयार हो गया है, round collar neck. तो ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये हमारा बन गया है। ये गले में बहुत अच्छा बैठेगा।
अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।